हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़ेगर है और मैं एक मनोविकार सेक्स रोक सम्मोहन और नशामुक्ति तग्य हूं मैं एनलपी ट्रेनर और कोश भी हूं आज मैं आपको बताने वाला हूं Obsessive Compulsive Disorder का इलाज सम्मोहन के द्वारा प्रत्यक्षिक रूप से कि这 अपसे से अंपसिज डिस डरम में होता किया है एक तो विचार बार-वार आते है spirituallyP और वो विचार उनको मालूम है कि वह करेंगा नहीं मगर वैसे विचार जैसे भगवान के बारे में बुरे विचार आना सिक्स के बारे में बुरे विचार आना या किसी को मार देना इसी विचार आना ऐसे बार-बार विचार आते हैं उसके उपर वो action नहीं करता है सिर्फ विचार आते रहते हैं और कुछ बार-बार की विचार ऐसे आते हैं कि जिसके उपर उसमें मैंने दवाईयों के बारे बताया अलग-अलग behavior therapy, psychotherapy, सब बताया हमने अभी मैं आपको बताने माला हूँ प्रत्यक्षिक करना सम्मोन का उसके उपर, प्रत्यक्षिक करें बताने माला हूँ तो obsessive-compulsive disorder जो है, मंत्र की बिमारी, मंत्र जैसी वही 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 विचार आना और वही वही कुर्टी करना जिसमें लॉक बार-बार चेक करना, बार-बार हाथ धोना, बार-बार स्नान करना, बार-बार घर साफ करना, बार-बार कपड़े धोना या फिर सिर्फ विचार आना बार-बार के उसके बारे में भी बताने वाला हूँ तभी हमको सम्मोन का इनके उपर अभी उपचार करना है तो इसमें होता गया है कि जैसा operation के समय पहले हम उसको patient को भूल देते हैं और भूल देते हैं और भूल देने के बाद में उसका ऑपरेशन करते हैं वैसे यह पहले सम्मोन की प्रक्रिया करेंगे और सम्मोन की प्रक्रिया के बाद में फिर उनको कौनसे कौनसे सजेशन देना सूचना देना है वो फिर बताएंगे तो अभी सम्मोन की प्रक्रिया करें मैं भी आपको बताने वाला हूँ कि मैं कौन से कौन से शब्द का इस्तेमाल करूँगा मैं बार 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 रिलाक्स ऐसा बोलूँगा रिलाक्स इसका मतलब ऐसा है कि शितिल करना धिला करना मैं बार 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 स्लीप ऐसा बोलूँगा sleep इसका मतलब है कि सोना मतलब सोरे ऐसी कलपना करना है आड़े सोरे है गद्दे के उपर लिटे वे बेड़े के उपर और सोरे ऐसी कलपना करना है मैं आपको बार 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 डीप ऐसा बोलूँगा मैं जब डीप बोलूँगा तब आप गरी-गरी अंधेरी गूफा में अंदर जा रहे है आखों के सामने अंधेरा आ रहा है ऐसी कलपना करना है और गूफा में जाने का है ऐसी कलपना करने का है तो जैसा डीप-डीप-डीप बोलूँगा मैं तो आखों के सामने अंधेरा आ रहा है और आप गेरी-गेरी गुफा में अंदरे में जार ऐसी कलपना करना तो मैं डीप, रिलाक्स और स्लीप ऐसे बार-बार कुड़ूँगा तो इसके बाद में फिर मैं आपको एक से दस्त गिंती करवाँगा उसमें और गेरी-गेरी सम्वोन ऊश्टा में आप चले जाएंगे और फिर मैं आपको कुछ सूचना आदूँगा तो मेरे शब्द सुनने का नहीं तो को होता क्या कि subconscious mind को शब्द नहीं सुमस्टा subconscious mind को समस्टा है picture शब्द की भाष्ण समस्टी नहीं है पिक्चर समझता है, imagination समझता है, visualization समझता है तो मैं जो जो आपको सूचना है दूंगा तो आपने को visualize करने की, मतलब देखना है आखों के सामने जैसा मैं आपको बोलूंगा कि आप लोगों के सामने हो आपको हाथ दोने की इच्छा हो रही है मगर आप खुट को हाथ दोने से रोक रहे हो तो देखना है कि मैं ऐसा अपने आपको रोक रहा हूँ और उसमें मैं रिलाक्स हूँ मैं वह रहा हूँ कि बारबार अपने विचार आ रहा है कि सनान करने का है तो वही विचार आ रहा है सनान करने का मगर मैं विचार के उपर कृति नहीं कर रहा हूँ मैं सनान करने के लिए नहीं जा रहा हूँ और वहाँ आपने आपको देखना है कौन से लोगों के साथ में आप है किस तरह के आवाज आ रहे है आप लोगों को क्या बोल रहे है लोग आपको क्या बोल रहे हैं, आपने कोई से कलर के कपड़े पहने हुए हैं, आपको कैसा फील हो रहा है, वैसा पूरा वो अवस्ता में आपने करने का है, तुभी हम चालू करते हैं, तो आप आखे बंद करो, हाथ, उंगलिया ना इक दूसरे मैं ऐसे फसलो, और पैर को पैरों के पंजे जो है, ऐसे कैची मारने का है पंजों को, और रिलाक्स बाटने का है, सिर्फ मेरी आवाज सुनने की है, बाकि कोई भी आवाज दूसरी सुनने की नहीं, दूसरी कोई भी आवाज के तरफ ध्यान देने का नहीं, पूरा बदन रिलाक्स, रिलाक्स, रिलाक करो, तलवे रलाक्स होग, पैरों के पंजे रलाक्स करो, पंजे रलाक्स होग, गुटने रलाक्स करो, गुटने रलाक्स होग, दोनो पैर रलाक्स करो, दोनो पैर रलाक्स होग, पैर रलाक्स करो, पैर रलाक्स करो, पेथर रलाक्स हो गयो ज हरुए, कमार र्लाक्स हो गयhus घ मधर रलाक्स हो गयो पेftर, रलाक्स गयो पेप्र, रॉहह, ४ेड्र, रलाक्स हो गयो कtvर रॉप्षनुस्वड동डो। सिन में कन्धे रेलाइवा गरो कन्धे रेलाइवा दोनों आद रेलाइवा रेलाइवा घर्दन रेलाइवा गर्दन रिलाक्स हो गया, जबड़ा रिलाक्स करो, जबड़ा रिलाक्स हो गया, गार रिलाक्स करो, गार रिलाक्स हो गया, आखे रिलाक्स करो, आखो की पलके रिलाक्स करो, आखे रिलाक्स हो गया, आ रलाक्स करो ना है पोरा सी रलाक्स करो पूरा सी रलाक्स रलाक्स रलाक्सों पूरा stress चेहरा रलाक्स, चेहरा रलाक्स, पूरा बदन रलाक्स, and now sleep, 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 deep. आप गहरी-गहरी संवहन उस्ता में गए हो, और गहरी-गहरी संवहन उस्ता में जा रहे हो, आप खोख़रे हो, सामने अंधिरा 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 अछा गया है, आपका Sab conscious mind, अभ सुचना ये लेने के लिए तयार है, मैं भी एक से रस्तव किन्ति करूंगा जैसि जैसे जी इंति बढ़ता जाएंगे आपकी सम्मोह नास्ता और गेहरे-गेहरे होते जाएंगे और आप दिप पिर सम्मोह नास्ता में चले जाएंगे एक दो तेन चार पाँच छे साथ imana चार तेन्ट हाँच того जराँच आवास ढो मैं सकते हाँ अग कांद आव Şu खिश्यो टेजा फिश्टी अगो और ऻ्गो। जा residue Прेंट हाँच ऌगच ऑाँग। मैं अभी आपको कुछ सूचनाएं देने जा रहा हूँ वह सूचनाओं का अपने पालन करना है और अपने रोच के जीवन में, रोच के वेवार में अपनाने की है आपका सबकॉंशस माइन, अचेतन मन अब सूचनाएं लेने के लिए तैयार हो चुका है वो तैयार हुआ है मैं जो जो बूलूंगा वो आपने सुनने का है और वैसी वैसी आपने कलपनाएं तैयार करनी है चित्र तैयार करना है जब जब आपके मन में बार बार के फाल्दू के खैलाद आते जाएंगे वहीं वहीं खैलाद आते जाएंगे बिना मतलब के खैलाद आते जाएंगे तब तब आपको उसका अहसास होंगा कि यह खैलाद फाल्दू के है इसमें कोई तथ्य नहीं है अर्थ नहीं है वो खैलाने के बाद में आप उसको बाजू में रखेंगे और अपने काम के उपर फोकस कर सकेंगे ख्याल दे सकेंगे अभी आपने ऐसी कलपना करना है कि आप कोई काम कर रहे है बार बार के हाथ दोने के विचार आ रहे बार बार के असनान करने के विचार आ रहे या पोई चट करने के विचार आ रहे या कोई भी ऐसे विचार आ रहे पुजा पाठ करने के विचार आ रहे तो विचार आ रहे है और विचार जा रहे है आप उसके उपर कृति नहीं कर रहे है यह आपने अपने आपको देखना है कृति कुछ भी नहीं कर रहे है विचार आ रहे है और विचार जा रहे है आप एकदम रलाक्स, रलाक्स, रलाक्स है आपने आप आप देखो, आप कौन से लोगों के साथ में है, वो देखो, वो लोगों में कौन से ड्रेस पहने है, आपने कौन से ड्रेस पहने है, वो देखो, बात्चीत क्या चल रही है, वो सुनो, उनकी बाते सुनो, आपकी बाते सुनो, आपकी बाते सुनो, आपको गैसा हो रहा है वो देखो हो सकता है कि आपको बहुत टेंशन वाला फिल हो रहा है कि हाथ दोने के विचार आ रहे है हाथ दोना ऐसा लग रहा है कि हाथ दोना चे मगर आप अपने आपको बहुत ही रिलाक्स रख रहे हो बहुत रिलाक्स बहुत ज्यादा रिलाक्स विचार आ रहे आप उसके उपर कुछ भी कुरुति नहीं कर रहे, कुछ भी कुरुति नहीं, विचार आ रहे और विचार जा रहे, आप कोई कुरुति नहीं कर रहे, अपने आपको कैसा महसूस करते है, ऐसा महसूस अभी करो, कहां है वो जगह देखो, और उसके उपर आप कृति नहीं कर रहे हैं, उसको बाजी में रख रहे हैं, अपने काम के उपर ख्याल दे रहे हैं, इसी कल बना करो यह विचार आटो पायलट मोर पर है, आटो मैंटिक आ रहे हैं, आपका उसके पर कोई नहीं है वो विचार आ रहे है और विचार जा रहे है आपने उसके तरफ ख्याल देना ने उसको बाजी में रखना है और आपको ये कल्पन अगरने के आप अपने काम में बीजी हो रहे हो तो जब-जब आपके मन में बार-बार के फालतु के विचार आ रहे जब जब वो subconscious mind में ऐसे बार बार के विचार आ रहे तब तब आपको उसका एसास होंगा कि विचार फाल्तु के है इसमें कोई तथ्य नहीं है इसमें कोई अर्थ नहीं है उसके ओपर action गरने की जरुद नहीं है वो विचार आप बाजु में रखेंगे टेंशन आ रहा है आपको तब भी कोई चिंदा नहीं है बहुत रिलाक्स रखेंगे आपने अपकाप बहुत ही रिलाक्स रखेंगे बहुत रिलाक्स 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 अपने आपको देखना है वो वातारण में देखना है वो situation में आपने आपको देखना है आप घर में होंगे office में होंगे बजार में होंगे आपको लग रहा है विचारा रहा है कि ये खराब हो गया है और उसके तरब आप ख्याल नहीं दे रहे हैं उसको बाजी में रख रहे हैं और अपने काम के उपर focus कर रहे हैं जितने भी बार वो बार बार के विचार है उसको बाजी में रख रहे हैं और अपने काम के उपर focus कर रहे हैं ऐसा आपने आपको देख रहा है wonderful बहुत अच्छा बढ़िया अपने आपको देखो रोच के जीवन में मैं वाता हो रहे हैं मैं घर के लोगों के साथ में घर में सब तरह देखो अपने आपको कैसे विचार आ रहे हैं उसके उपर आप खुर्ती नहीं कर रहे है तो जब जब आपके मन में ऐसे बार बार के विचार आ रहे हैं हालतों के विचार आ रहे हैं बिना मतलब के विचार आ रहे हैं बिना वजय के विचार आ रहे हैं तब तब आप उसको बाजी में रख रहे हैं वह वीचार आ रहे है और जा रहे है आप उसको ख्याल ने दे ए उसके उपर अपने काम के उपर फोकस कर रहे है उसके उपर कृति नहीं कर रहे है very good, wonderful मैं आपको भी समय दे रहा हूं दो मिनिट का उसमें अपने आपको देखना है कि आप कितने रलाक्स बैठे हो, बहुत रलाक्स, रलाक्स, रलाक्स कोई तकलीब नहीं हो रही है आपने आपको, कुछ भी तकलीब नहीं है, कोई टेंशन नहीं है, विचार आ रहे है और विचार जा रहे है, कोई प्रॉब्लिम नहीं है कर दो कर दो के लिए कर दो प्रॉब्लिम नहीं है बहुत अच्छा है, अभी मैं आपको कल्पना करने के लिए ब़ो रहा हूँ कि आप बड़े बलून में बैटे हो, बलून को एक खड़की है, बलून में आप बहुत ही comfortable बैटे हो, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत रेलाक्स है और बाहर, बलूं के बाहर एक दूसरा दिलीब है, वह आप ही है, मगर वो जो दिलीब आम देख रहे हो, वो बहुत ही आदर्श दिलीब है, बहुत ही आइडियल है, उसको मालू है, क्या करना चाहिए, क्या करना नहीं चाहिए, उसको विचार नहीं आते हैं, बहुत ही शान् अदिलीप अभी खिर्की मैं से अंदर आएंगा बलून में क्पी खोल दिया उसने बलून में अंदर बलून में अंदर आए हाया हो अंदर आने के बाद में आपके बोडी में उक बुछा हो आपसे वो एकरूप हो रहा है पूरा अंदर अपने आप में आ गया हो और आप एक नया दिलिप महसूस कर रहे हो नया दिलिप, ट्रांस्फॉर्म दिलिप जो भी उसको चिंदा ने बार बार की, उसको confidence है, अपनो विश्वास है, और वो दिलिप आप तैयार होगे है, नया दिलिप, वो पहले वाला मर गया, बहुत बढ़िया, नया इंसान, ट्रांस्फॉर्म दिलिप, जिसको विचार भी आते नहीं है, मन एकदम शान्त है, मन रल विचार आते हैं और जाते हैं, उसको कोई चिंदा ने है, ऐसा दिलिप भी बन चुका है, वो विचारों की उपर आप कृती भी नहीं करते हों कुछ, जैसा कि बार बार हाथ दोना, फरसी गिनना, स्नान करना वो भी नहीं कर रहे हैं, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, जैसे जैसी गिनती कम-कम होते जाएंगे, वैसे वैसे आपकी सम्मोना उस्ता द्रीदरे खुल जाएंगे, और आपको जागा जाएंगे, जागाने के बाद में आपको बहुत फ्रेश लगेंगा, अच्छा लगेंगा, तीन, ज्रीदरे आके खुल रहे है, बहुत फ्रेश लगेंगा आपको दो बहुत ही फ्रेश वरी गुट एक आके खोलो जाग जाओ बहुत ही अच्छा वरी गुट कैसा लग रहा है अच्छा लग रहा है तो यह इस प्रकार का जो है आप यह हेड़-फोन लगाके य devrait लगाके आप यह सनसकते हो और दिन में आप चार बार का आते वो कम हो जाएंगे नहीं चार बार करना तो कम से निर्मान करके करो, पिक्चर निर्मान करके करो, कलपना करके करो, कि अपन कैसे अच्छे हुए है, आपके संबर्ग में काफी लोग होंगे, जिनको ऐसा कुछ ना कुछ रूप में यह और सेशिय की बिमारी होंगे, जैसा कि भगवान को दो-चार बार नमस्ते करना, फरसी ग बिनना, लॉक को बार-बार चेक करना, अंदर से बोल किया एकिन उसको चेक करना, सीधियां चेक करना, या सनान जादा करना, बार-बार हाथ दोना, बार-बार के विचार आना, किसको बार-बार के हांट अटक के विचार आना, किसको बार-बार के हांट अटक के विचार आ तो ऐसे आपके संपर्ग में काफी लोग होगी जो डॉक्टर के पास में जाती नहीं उनको लगता कि हम पागल होगे क्या डॉक्टर पास में जाना क्या तो यह पागल बन नहीं है तो इसका इलाज करना बहुत ज़ुरी है तो इसका इलाज गोली होता है दभाई यहां लेके, सैकोथेरपी मांस उपचार, सम्मोन उपचार, नेरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रेमिंग, एडनल पी टेकिनिक से उससे होता है, ऐसे अलग-अलग तरह से उसका उप्चार हो सकता है और जीवन जीना अच्छा हो जाता है सुस्सर यह हो जाता है, बहुत अच्छा लगा है, बहुत खुशे आ जाएगी तो आपके संपर्ग में काफी लोग ऐसे होंगे, जिनको यह प्राब्लेम होंगा और यह अरिया आप उनको शेर करते हैं, तो उनके प्राब्लेम्स काफी हद तक छुट जाएगी मेरा ऐसा उद्देश है कि हमारे देश का हर व्यक्ति, mentally sound हो, mentally healthy हो कुछ भी उसको मानसिक बिमारी नहीं होना चाहिए, जिसमें आपका हाथ मुझे चाहिए आपका प्यार सदाई मिलते रहेगा, आप जरूर इसको सब्सक्राइब करो, लाइक करो और लोगों को शेर करो, थैंक्यू वेरे मच्च